Ram kaha gaya को आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे और इसी एक वाक्य को सीखकर आप ऐसे ही सेम वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकेंगे। तो पहले हम इसे जानते हैं, राम कहाँ गया, इसकी इंग्लिश होती है where did Ram go, where did Ram go. तो चलिए सीखते हैं कि ये किस नियम पर ट्रांसलेट हुआ है और ऐसे वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम क्या है। तो देखिए, जिस भी हिंदी वाक्य के अंत में क्रिया के साथ या रहे, जैसे कि इस वाक्य में है गया, तो वो pastindefinitetense का सेंटेंस होता है और ये pastindefinitetense के इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। और ऐसे वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है पहले डब्ल्यू एच। डब्ल्यू एच से मेरा मतलब है कहाँ की मीनिंग, कहाँ को इंग्लिश में वेयर कहते हैं। उसके बाद डिड, उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है राम, जो भी आपका सब्जेक्ट है जिस भी वाक्य का, जैसे राम, श्याम, किसी का नाम कुछ भी हो, जो भी सब्जेक्ट हो। उसके बाद यदि निगेटिव होता है तो नॉट लिखते हैं। उसके बाद वर्ब, इस वाक्य में वर्ब है गया, जिसकी इंग्लिश गो।